जारी हुआ अनलॉक चार की गाइडलाइन, कब खुलेंगे स्कूल शिक्षण संस्थान।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. केंद्रीय गृह मंत्रालय ने शनिवार को अनलॉक चार की गाइडलाइन जारी कर दी है। गाइडलाइन के मुताबिक सात सितंबर से देश भर में मेट्रो सेवा शुरू कर दी जाएगी। साथ ही कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन में तीस सितंबर दो हज़ार बीस तक कोई ढील नहीं दी जाएगी। अगर बात करें स्कूलों की तो इक्कीस सितंबर से नौवीं से बारहवीं के छात्र स्वेच्छा अनुसार स्कूल जा सकेंगे। इक्कीस सितंबर से टेक्निकल और प्रोफेशनल प्रोग्राम जिनमें लैब या प्रैक्टिकल की ज़रूरत, पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स और पी एच डी के स्टूडेंट्स के लिए उच्च शिक्षा संस्थान खोले जा सकते हैं। इसके अलावा इक्कीस सितंबर से सामाजिक, शैक्षणिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक कार्यक्रमों में सौ लोगों को शामिल होने की अनुमति दी जा सकती है। मगर इक्कीस सितंबर से ओपन थिएटर खुलने की अनुमति है, सिनेमा घर और मल्टीप्लेक्स बंद रहेंगे। वहीं गाइडलाइंस के मुताबिक राज्य केंद्र शासित राज्य केंद्र सरकार से चर्चा किए बिना कंटेनमेंट जोन के बाहर के इलाकों में किसी भी तरह का लॉकडाउन नहीं लगा सकते हैं। राज्य, जिला, सब डिवीज़न, शहर, ग्राम स्तर लॉकडाउन लागू नहीं कर सकते हैं। किसी भी एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने के लिए कोई प्रतिबंध नहीं है। यात्री या माल की आवाजाही के लिए अलग से अनुमति, ई परमिट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना अनिवार्य है। खास करके पैंसठ साल से ज़्यादा उम्र के बुजुर्ग, गर्भवती महिलाएं, दस साल से कम उम्र के बच्चों को घरों में रहने की सलाह दी गई है। बहुत ज़रूरी काम या स्वास्थ्य से जुड़े मसले पर बाहर जाने की अनुमति है, क्योंकि इन समूहों पर कोरोना संक्रमण का खतरा ज़्यादा साबित होता है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.